एग्जाम है लेकिन प्रिपरेशन उतनी अच्छी नहीं है, तो उन बच्चों से बोलना चाहूँगा प्लीज आप अपने एग्जाम पे फोकस करिए, लाइव क्लास से आप चले जाइए, हट जाइए, मतलब आप अपने तैयारी करिए। रिकॉर्डेड मिलेगी ऑल दो, बाद में मैं इसे एडिट करके भी डालूँगा आज रात में। मैंने सोचा कुछ बच्चों का लग रहा है रिवाइज करा दो अभी। पहले सबसे पहले ना हम esop कर लेते हैं क्योंकि इस बार एग्जाम में भी क्वेश्चन आया, फिर बायबैक का भी दिन देखेंगे क्योंकि मैं आज लेट नाइट तक सारा का सारा रिकॉर्ड ही करूँगा मैक्सिमम टाइम तक, और कोई काम नहीं कर रहा, पेपर वगैरह सारी चीजें। तो जिन बच, जो बच्चे फ्री हैं, ऐसा लगता है कि एक घंटे मूड फ्रेश कर लिया जाए, तो वो बच्चे जुड़े रहें, और जिनको लगता है यार मेरा बहुत सारा टॉपिक रह रहा है, तो वो बच्चे जा सकते हैं अभी अपने टॉपिक को रिवाइज करें कल, ठीक है। तो चलिए सर, चलिए बिल्कुल स्टार्ट करते हैं। मैं सोच रहा था सभी प्लेस पे लाइव चला जाऊँ, लेकिन फिर मुझे डर था, लेकिन फिर मैंने आपको पहले ही बोल दिया कि भाई आप लास्ट तक बिल्कुल भी मतलब के अपनी तैयारी के अकॉर्डिंग इस क्लास को ज्वाइन करें। टेन ईयर फोकस करेंगे, आपके पास सभी के पास टेन ईयर होना चाहिए, जिन बच्चों के पास टेन ईयर है कोई दिक्कत नहीं आएगी, क्वेश्चन वो सामने देख लेंगे। तो लीजिए sir, employee stock option plan, हमारे चैप्टर का नाम employee option stock plan, जिसको हम बड़े प्यार से एक नाम बोलते हैं, दैट इज esop. हाँ esop, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं esop. सर वैल्यू एडिट का क्वेश्चन नंबर चार, सर क्वेश्चन नंबर चार आप भूल जाइए, वैल्यू एडिट वाला ऑनर्स में आ गया तो प्रोग्राम में आने के नो चांसेस है, मैं रिकॉर्ड कर दूँगा फिर भी। अलग अलग मार्कर ले लेते हैं। esop, सबसे पहले कहानी समझते हैं कि esop है क्या। मान लो भाई, मान लो मैं अपनी कंपनी का एग्जांपल लेता हूँ, एस के डी लिमिटेड। सर ये कौन सी कंपनी है? हमारी कंपनी, हालाँकि लिमिटेड है नहीं, शिक्षा धाम। अब शिक्षा धाम के अंदर मेरे पास कोई एम्प्लॉय काम करने आता है, कोई भी मेरे पास सपोज करो काम करता हूं, और मान लो कि मेरी बहुत बड़ी कंपनी है, एक यूनिकॉर्न कंपनी है, बहुत बढ़िया काम चल रहा है, बिल्कुल फर्स्ट क्लास। एक व्यक्ति आया मेरे पास काम करने को और ये बहुत अच्छा वर्क करता है, बहुत टैलेंटेड है, बिल्कुल पढ़ा लिखा बच्चा है, सारी ग्रेजुएशन बिल्कुल ईमानदारी से करी है इसने, और ये मेरी कितनी प्रॉब्लम सॉल्व कर देता है ना। जैसे number one, number one, number one कौन सी प्रॉब्लम सॉल्व कर देता है सर? नंबर वन, आ, मेरे लिए ये बच्चों के डाउट भी ले लेता है, बच्चों के डाउट ले लेता है, पीपीटी, स्लाइड, ये सब टेस्ट को चेक करना, बड़ा ब्रिलियंट बच्चा है ये। मैं मेरे मुँह से बच्चा निकल गया, बड़ा ब्रिलियंट मेरा एक एम्प्लॉय है।
सर ये एम्प्लॉय जो है, इस एम्प्लॉय के मैं बोलूंगा कि इतना अच्छा काम कर रहा है और इसकी सैलरी मैं जो मर्जी दे रहा हूं, बहुत अच्छी सैलरी दे रहा हूं, सपोज करो इसको मैं पचास हजार रुपए महीने की सैलरी दे रहा हूं और बड़े सारे डिसीजन में काम में हेल्प करता है ये मेरा। तो बताइए, मुझे जवाब दीजिए कमेंट में, क्या मैं, मैं एज एन ऑनर क्या मैं चाहूंगा कि ये मुझे छोड़ के चला जाए? क्या एज अ ऑनर मैं चाहूंगा ये मुझे छोड़ के चला जाए? अगर ये मुझे छोड़ के गया ना तो बहुत सारी टेंशन हो जाएगी भाई साहब, सारे स्टूडेंट के डाउट, और रिकॉर्डेड कैसे करना है, एडिट कैसे करना है, ये मल्टी टैलेंटेड था। तो मैं क्या चाहूंगा कि मैं इसे छोड़ के जाऊं? तो जवाब है सर नहीं, नहीं, आप तो बिल्कुल भी नहीं चाहोगे छोड़ के जाओ। अगर ये छोड़ के गया तो आप तो एकदम से डूब जाओगे, आप परेशान हो जाओगे, बच्चे परेशान हो जाएंगे, गुडविल खराब हो जाएगी। ओहो, लेकिन इस एम्प्लॉय को ये पचास हजार रुपए कम लग रहे हैं, तो एम्प्लॉय कहीं ना कहीं इंटरव्यू दे रहा है, कहीं ना कहीं क्या दे रहा है, इंटरव्यू दे रहा है। और इंटरव्यू देते देते एक किसी एमएनसी, एमएनसी मल्टीनेशनल कंपनी से इसे जॉब का ऑफर आ गया, और मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब का ऑफर आ गया। उनका भी काम है, मान लेते हैं कि वो साइंस एकेडमी वगैरह ये कुछ चला रहे हैं, तो मल्टीनेशनल कंपनी में वहां से ऑफर किया गया सत्तर हजार। अब जो मेरा ये एम्प्लॉय है, मान लेते हैं राजू, तो राजू जो है कहता है सर सर मैं यहां से छोड़ के जा रहा हूं, मुझे सत्तर हजार रुपए एमएनसी कंपनी में मिल रहा है, या फिर ये बहाने मारने चालू करेगा, मेरा मन नहीं लग रहा, मैं काम नहीं करूंगा, मैं फेडअप हो गया हूं एक ही काम को कर करके। तो इसने राजू ने बोला मैं जा रहा हूं। मैंने, मैंने कहा, यानी अनुज ने कहा, राजू क्यों जा रहा है, मत जा, मेरा बिजनेस पूरा बर्बाद हो जाएगा तेरी वजह से, मत जा प्लीज, मत जा छोड़ के, तुझे रुकना पड़ेगा मेरे पास। राजू ने बोला नहीं जाऊंगा। मैंने बोला रुक जा, बुलाया मैंने, बुलाने के बाद मैंने थोड़ी बहुत देर चाय वाय पी साथ में बैठ के, पार्टी शार्टी की। फिर मैंने मन की बात जानी, बोला यार मेरे को वहां सत्तर मिल रहे हैं, तुम पचास ही देते हो। बोला अच्छा ये बात। मैंने बोला चल राजू तेरी सैलरी मैं करता हूँ अस्सी हजार रुपए, तू मेरे लिए एसेट्स है और तेरी अस्सी हजार रुपए सैलरी करता हूँ। कुछ दिन मेरे साथ राजू काम करेगा, काम करने के बाद फिर दिमाग चलेगा यार मेरी सैलरी बढ़नी चाहिए, बढ़नी चाहिए। फिर इंटरव्यू दिया और एक कंपनी में इसको ऑफर आ गया नब्बे हजार रुपए। फिर राजू ने बोला अनुज सर मैं आपको छोड़ के जाना चाहता हूं क्योंकि मेरी सैलरी नब्बे हजार हो गई, अब मैं करूंगा ही नहीं, मेरा मन भर गया, ये भर गया। फिर मैंने इसको थोड़ा बहुत सेवा पानी किया, सेवा पानी मतलब बिठाया पास में, पूछा हाँ भाई क्या बात है, नहीं है। उसने बोला मेरी सैलरी नब्बे हजार है इसलिए जा रहा हूं। मैंने कहा चल भाई मैं तेरी सैलरी कितनी कर देता हूं, एक लाख कर देता हूं, तेरी सैलरी कितनी कर देता हूं, एक लाख। राजू ने बोला ठीक है सर मैं नहीं जा रहा, मैं यही काम करूंगा। मेरे पास काम करता रहा, काम करता रहा, फिर छोड़ के जाएगा। तो एक तरीके से मेरे को फील होने लग गया यार ये एम्प्लॉय तो मेरे को कहीं ना कहीं धमका देता है बीच में, ये एम्प्लॉय तो कहीं ना कहीं मुझे हैरस कर रहा है, मतलब कि ये छोड़ के जब भी चला जाएगा तो मैं तो एकदम से दिक्कत हो जाएगी। तो फिर मैंने दिमाग लगाया, मैंने दिमाग लगाया। अगली बार इसने बोला कि सर मैं तुझे छोड़ के जा रहा हूं, सर मैं छोड़ के जाना चाहता हूं, मेरी सैलरी मिल गई है मुझे, एक लाख बीस हजार रुपए सैलरी मिल रही है, तो मैं आपको छोड़ के जाना चाहता हूं। किसने बोला? राजू ने बोला कि मैं छोड़ के जाना चाहता हूं, मेरी सैलरी एक लाख बीस हजार है। अब मैंने कहा बस अब बर्दाश्त नहीं करूंगा। मैंने बोला सुन राजू, मेरी बात सुन, तू मेरे पास काम कर रहा है और तू नौकरी के लिए छोड़ के जा रहा है, तू सिर्फ नौकरी की वजह से छोड़ के जा रहा है, आज आपस में मिलके काम करते हैं, तुझे अपने साथ पार्टनर बनाते हैं, अपने साथ तुझे मालिक बना के बिठाएंगे, मालिक के साथ। राजू ने क्या कहा कि सर मालिक, पहले तो मैं नौकर बन रहा था, अब मैं मालिक बन जाऊंगा। मैंने बोला बिल्कुल तुझे मालिक बना के रखेंगे, आ जा तू मेरे पास, मेरे पास ही काम कर, कहीं छोड़ के मत जा। मैंने कहा देख मेरे लिमिटेड कंपनी है, आज मेरे इक्विटी शेयर का मार्केट प्राइस पता है कितना है? दो हजार रुपए एक शेयर का मार्केट प्राइस है, ज्यादा बड़ा नहीं बोलते, छोटा कर लेते हैं, दो सौ रुपए मार्केट प्राइस है। मैं तुझे अपनी कंपनी का इक्विटी शेयर मैं तुझे दे दूंगा, मैं तुझे अलाउ करूंगा, खरीद ले भाई, खरीद ले। और कितने का खरीद ले? मात्र बीस रुपए में, यानी एक सौ अस्सी रुपए का तेरा फायदा हो जाएगा आज से, यानी तू बीस रुपए में मेरी कंपनी के शेयर खरीद ले और मैं तुझे एक लाख शेयर का ऑफर देता हूं। राजू ने कैलकुलेशन किया, एक लाख शेयर और मुझे देने हैं कितने? बीस रुपए, तो उसके हिसाब से बीस लाख रुपए देने हैं। और भाई साहब एक लाख शेयर पे फायदा एक सौ अस्सी, यानी डेढ़ करोड़ से ऊपर। डेढ़ करोड़ कमाने में मुझे कितने साल लगेंगे? एक लाख रुपए, बारह लाख, दस पंद्रह साल। तो मैं यहीं पे काम करूंगा, तो मैं यहीं पे काम करूंगा। तो बहुत सिंपल सी बात है कि हमने एम्प्लॉय को एक लालच दिया कि भाई तू मुझे छोड़ के मत जा, तू एसेट्स है मेरा, मैं तुझे अपनी कंपनी में क्या बना लूंगा, मालिक, और मैं तुझे अपनी कंपनी के शेयर दे दूंगा, और शेयर कितने का दे दूंगा तुझे, एक सौ अस्सी का। अब राजू का दिमाग चलता है, बोलता अभी बोल देता हूं हाँ हाँ, और शेयर ले लूंगा और शेयर को बेच के प्रॉफिट कमा लूंगा, फिर बोलूंगा मैं छोड़ के जा रहा हूं। तो मैंने भी यहां पे एक कंडीशन लगाया, एक क्या लगाया मैंने सर, एक कंडीशन लगाया। क्या कंडीशन होगा सर, कंडीशन क्या होगा सुनिए ध्यान से देखिए, बहुत सिंपल सा टॉपिक है। राजू तू मेरे पास से छोड़ के नहीं जाएगा, लेकिन तेरे लिए एक कंडीशन लगाऊंगा, और कंडीशन क्या होगा वो ध्यान से देख ले, और वही तेरे एग्जाम में भी पूछा जाएगा राजू। और देख।
हैं राजू, बोला राजू तू मेरे पास जॉब कर रहा? बोला हाँ जॉब कर रहा हूं। मैंने कहा ओके, आज मान लो एक चार दो हजार तेईस है, न्यू ईयर, बिल्कुल एक चार दो हजार तेईस। कुछ बच्चे बोलते हैं सर इस वाली वीडियो पे आप पुरानी वीडियो डालते हो। नहीं भाई, फ्रेश रिकॉर्डिंग है, आज की तारीख है, अभी पेपर कल है बच्चों का छब्बीस तारीख को, उसी की बात कर रहे हैं। तो एक चार दो हजार तेईस को मीटिंग चल रही है सर, बहुत तगड़ी मीटिंग चल रही है। किसके बीच में मीटिंग चल रही है सर? मीटिंग चल रही है अनुज के बीच में। अरे मैं अपने नाम के स्पेलिंग ही भूल गया। अनुज के बीच में और किसके बीच में? और सर राजू के बीच में। और राजू और अनुज के बीच में जो मीटिंग चल रहा है, ये मीटिंग हो गया हमारा डन, ये मीटिंग हमारा हो गया डन। अब मीटिंग होने के बाद मैंने कहा राजू तुझे हम शेयर देंगे, कितना शेयर देंगे? एक लाख शेयर देंगे, वो भी एट द रेट ट्वेंटी, जिसका मार्केट प्राइस कितना है दो सौ। राजू खुश, लेकिन मेरी बात सुन, तुझे मेरे पास कम से कम, कम से कम तीन साल नौकरी करनी पड़ेगी और ये तू शेयर तीन साल के बाद मिलेंगे तुझे। राजू ने कहा है, मैंने बोला जोर छोड़ के जाना चाहता है छोड़ के चले जा, तू ले ले कहीं भी सैलरी, इतना तो फायदा तेरे को कभी भी नहीं मिलेगा जितना के मैं दे रहा हूं। अब राजू बेचारे के मन में क्वेश्चन आया कि मैं कहीं काम करूंगा लाख रुपए सैलरी, दो लाख सैलरी मान लो, तो चौबीस लाख एक साल का, दो साल का अड़तालीस लाख, तीन साल का चौबीस बहत्तर लाख, तो तीन साल में तो बहत्तर लाख होंगे। यहाँ तीन साल बाद मैं छोड़ के जाऊंगा तो डेढ़ से दो करोड़ मिल जाएगा, तो जाने का फायदा इसको नहीं दिखेगा। तो राजू तीन सालों तक यानी काम करेगा, डील होने के बाद ईयर नंबर वन, तीन साल का टारगेट दिया है, कब आएगा पहला साल? इकतीस तीन दो हजार, ओ माय गॉड चौबीस। दूसरा साल इकतीस तीन दो हजार पच्चीस, तीसरा साल इकतीस तीन दो हजार छब्बीस। सर तीन साल नौकरी करनी पड़ेगी। अब राजू भी सोचेगा यार बस तीन साल काटते हैं फिर इसको देखेंगे, तो फिर उसके बाद देखने की हिम्मत नहीं होगी, फिर मैं esop दे दूंगा इसको। तो अब राजू को बोला गया इस डेट पे तेरे को शेयर खरीदने दिया जाएगा और खरीद लेगा। तो यहां पे मेरा ऑफर प्राइस या मार्केट प्राइस मैं बोलूं तो क्या है, market price that is two hundred, और मेरा ऑफर प्राइस क्या है, ऑफर भैया बीस रुपए, और इनिशियल प्राइस या इंट्रिंसिक प्राइस इंट्रिंसिक प्राइस 180, यानी 180 सिंपल बोले तो फायदा। अब एक बात ध्यान लगाओ कि जो 180 रुपए का उसको फायदा मिल रहा है राजू को, क्या 180 रुपए मेरा तो नुकसान है, एज अ मैं एज अ कंपनी का ऑनर मेरा नुकसान है, और मैं किसको दूँगा, एम्प्लॉय को दूँगा, लेकिन आज नहीं दूँगा, मैं कब दूँगा, इस तीसरे साल में। तो आप मुझे बताइए एज पर प्रूडेंस अप्रोच, क्या मुझे आज ही पता चल गया कि मुझे 3 साल बाद 180 रुपए उसको देने पड़ेंगे? अभी मैं लाख से इंटू करूँगा, 1 लाख से बाद में 180 रुपए हर एक शेयर के बदले मुझे एक बियर करना पड़ेगा। अगर मुझे यह लगता है कि 180 रुपए मुझे 3 साल के बाद देना ही देना पड़ेगा तो मेरे लिए नुकसान है। तो लॉ क्या कहता है, भाई तेरा नुकसान है तो नुकसान तेरा जब भी है तो तू हर साल में इसको प्रपोर्शनेट बेसिस पे दिखाएगा। ठीक है सर, दिखाएँगे। सर राजू को कितना काम करना है? राजू को काम करना है यहाँ से लेके यहाँ से लेके यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक। ओके सर, यहाँ से यहाँ तक। इसको हम बोलते हैं वेस्टिंग टाइम। वेस्टिंग टाइम यानी जितने टाइम का हमारे और सामने वाले एम्प्लॉय के बीच में कंडीशन हुआ कि इतने साल बाद तुझे मिलेंगे, वो साल का दौरान होता है, उसे क्या बोलेंगे, वेस्टिंग टाइम। ओके सर, जिस दिन हमारे बीच में डेट हुआ है उसे बोलते हैं वेस्टिंग डेट। जिस दिन हमारे बीच में डील हुआ है उसे बोलते हैं वेस्टिंग डेट। और मैंने राजू को बोला तेरा इस डेट पे तो काम खत्म हो गया, तो वेस्टिंग टाइम तेरा 3 साल है, और मैं तुझे 6 महीने का वक्त दूँगा, जैसे ही 3 साल पूरा होगा ना तो 6 महीने का वक्त दूँगा, यानी तुझे तीस दस दो हजार नहीं एक दस, एक दस दो हजार छब्बीस तक का समय दूँगा। अगर तूने यहाँ से यहाँ तक के बीच में नहीं खरीदा शेयर तो तेरा ऑप्शन लैप्स हो जाएगा। इसको बोलेंगे हम एक्साइज टाइम या एक्साइज पीरियड। ठीक है, सिंपल सिंपल से वर्ड है जिसे आपको समझना है, ध्यान भी रखना है। तो एक हो गया वेस्टिंग डेट, जिस दिन हमने डील करी और जितने समय के लिए वेस्टिंग टाइम, और जिस टाइम खरीदोगे एक्साइज पीरियड या एक्साइज टाइम होगा। साथ के साथ सर अब अगर राजू कहता है, चलिए मान लीजिए राजू को मैंने कितने शेयर का ऑप्शन दिया सर, 1 लाख शेयर खरीदने का इसको ऑफर दे दिया मैंने। नीचे लिखते हैं मैंने ऑफर कितने शेयर का किया है, ऑफर किया है मैंने 1 लाख शेयर का। मान लो राजू बोलता है आगे चल के, अब मैंने ऑप्शन दिया कि भाई इतने दिन में खरीद लेना, यानी किसको दिया मैंने, अपने एम्प्लॉय को। स्टॉक का मतलब सर क्या होता है सर, यहाँ पे स्टॉक का मतलब शेयर होता है, शेयर होता है। ऑप्शन दिया है कि आप इस दिन खरीदना चाहे तो खरीद लीजिए, नहीं खरीदना चाहे तो मत खरीदिए। तो राजू को अगर फायदा होगा तो खरीदेगा और नहीं फायदा हुआ तो नहीं भी खरीद सकता, इसलिए इसका नाम पड़ गया स्टॉक ऑप्शन प्लान। तो चलिए सर अब मैं सीधी सीधी बात करता हूं, बिल्कुल सीधी सीधी मुद्दे की बात, मैं बहुत ज्यादा घुमाना नहीं चाहता। तो मैं एक तरीके से मान के चलो, आ, मैं एक काम करूं क्या, मैं एक काम करूं क्या सर? बिल्कुल करो। मैं एक लाख शेयर के बदले ना मैं इसको दस हजार शेयर देता हूं ताकि हमारी कैलकुलेशन आसान हो जाए। तो मैंने कितने का ऑफर दिया, इसको दिया मैंने दस हजार शेयर का। मैं अलग अलग एग्जाम्पल करूंगा। एग्जाम्पल नंबर वन, अब दस हजार शेयर का जो इसको ऑप्शन दिया मैंने, तो मेरे एक साल में, दो साल में, तीन साल में मेरा इसका नुकसान होगा। तीन सालों में मुझे इसका पेमेंट करना पड़ेगा और तीन साल के बाद ये जो भी करेगा कर लेगा। मैं जनरल एंट्री भी देखूंगा। इसका मतलब सर मेरा जो लॉस है, फ्यूचर का जो लॉस है, आप मुझे बताना फ्यूचर का जो लॉस है वो लॉस कितना होगा सर? एक दस हजार और एक शेयर पे एक सौ अस्सी, दैट इज कितना हो गया अठारह लाख। और सर अठारह लाख का नुकसान कितने सालों में होगा? तीन साल में। तो एक साल का नुकसान छह लाख रुपए, इस साल भी नुकसान छह लाख रुपए। ओ माय गॉड, क्या लिख दिया। इस साल भी नुकसान छह लाख रुपए, इस साल भी नुकसान छह लाख रुपए, इस साल भी नुकसान छह लाख रुपए, और यहां मैं उसको दे दूंगा सारा का सारा। तो नुकसान के लिए क्या बोला जाता है कि आपको पहले रिजर्व वगैरह मेंटेन करना है, या फिर अभी देखते हैं एंट्री, हम एंट्री से समझ लेंगे। तो सबसे पहली कहानी, सबसे पहले मार्केट प्राइस कितने का था, हमने शेयर ऑफर कितने का किया, बीस का, तो हमें कितने का मिल गया, डिस्काउंट मिल गया एक तरीके से, डिस्काउंट यानी इसे इंट्रिंसिक प्राइस भी बोलते हैं। तो एक सौ अस्सी रुपए मेरा घाटा हो गया, किसका, कंपनी का घाटा हो गया, जो कि किसको बेनिफिट मिलेगा, राजू को मिलेगा। और एक सौ अस्सी एक साल में नुकसान नहीं है, मैंने तीन साल के बाद बोला तुम्हें दूंगा, तो तीन सालों में नुकसान है। तो एक सौ अस्सी और नंबर ऑफ शेयर्स दस हजार है, तो टोटल नुकसान कितना हो गया हमारा, टोटल नुकसान हो गया हमारा कितना, अठारह लाख। और ये कितने सालों में होगा, तीन साल में होगा, तो तीनों साल में मैं क्या करूंगा, इसके प्रोपोर्शनेटली बांट दूंगा। कि हमारे एम्प्लॉय का एक तरीके से सैलरी देना है, और सैलरी की एंट्री क्या करते हो नॉर्मली आप, नॉर्मली करते हो आप सैलरी अकाउंट डेबिट, है ना, अगर किसी को सैलरी देते हैं तो, और टू कैश और टू अगर नहीं दिया तो आउटस्टैंडिंग सैलरी कर देते हो, है ना, ये एंट्री करते हैं। हालांकि ये जो मेरा खर्चा पड़ रहा है छह लाख रुपए, ये भी तो मेरे लिए क्या है सर, ये भी मेरे लिए क्या है, ये भी मेरे लिए एक तरीके का सैलरी ही है, ये भी मेरे लिए एक तरीके का सैलरी ही है जो कि हम देंगे। तो चलिए साहब एंट्री, एंट्री क्या करेंगे, एंट्री करेंगे, एंट्री करने वाले हैं एम्प्लॉय, मैं एम्प्लॉय का डबल ही कह रहा हूं, मैं बोल रहा हूं, आप लिख लीजिएगा पूरा, एम्प्लॉय कंपनसेशन एक्सपेंस, क्योंकि स्पेस ज्यादा नहीं होगा इसलिए मैं थोड़ा एब्रीविएशन यूज कर रहा हूं, to employee stock option outstanding account. Okay, कितने सर, छह लाख। किस डेट पे एंट्री होगा, ईयर के एंड में करेंगे हम इकतीस तीन को। देखो इकतीस तीन को एंट्री करा हमने, तो किस डेट पे एंट्री करेंगे हम, इकतीस तीन को। क्या लिखोगे आप, बीइंग क्या लिखोगे, बीइंग वैसे मैंने टेन ईयर में लिखा हुआ है। क्या लिखेंगे सर, बीइंग लिखेंगे।
Compensation expense recognise, recognise, compensation expense recognise. इसी के बाद इसी पे हम लास्ट एंट्री करेंगे, इसको पी एंड एल में भेज देंगे तो प्रॉफिट एंड लॉस, वैसे तो कंपनी है तो statement profit and loss account debit to ESOP outstanding. चलिए सर कितने हैं सर? छह लाख, छह लाख। तो ये क्या हो जाएगा? Employee compensation expense, employee compensation expense transfer to P and L, P and L. बिल्कुल सैलरी के जैसे एंट्री करना है सर। पहली एंट्री क्या करा मैंने कि ये जो नाम है ना एम्प्लॉय कंपनसेशन एक्सपेंस, एक तरीके से सैलरी है कंपनसेशन एक्सपेंस। तो मैंने एंट्री क्या करा, employee compensation expense account debit to employee employee stock option outstanding, यानी लाइबिलिटी क्रिएट कर दी। उसके बाद इस खर्चे को मैंने पी एंड एल में भेज दिया। ये पहले साल की एंट्री हो गई सर। दूसरे साल में क्या एंट्री करोगे सर? दूसरे साल में क्या एंट्री करोगे सर? दूसरे साल में एंट्री वेरी सिंपल, बिल्कुल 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 सेम। चलो सेम ना लिख के मैं एंट्री करके दिखाऊंगा। Employee compensation expense account debit to ESOP, एक बार ओ और कर देते हैं, ऑप्शन डबल ओ हो जाएगा ना, आउटस्टैंडिंग। ठीक है सर, कितना? छह लाख। सर किस डेट पे होगा सर? इसी डेट पे होगा जिस डेट के मैं नीचे कर रहा हूं। और अगली एंट्री, अगली एंट्री करेंगे हम क्या सर? अगली entry statement profit and loss to outstanding, sorry outstanding कर दिया मैंने, एक्सपेंस, कंपनसेशन एक्सपेंस सर छह लाख। ओके सर, तीसरे साल में बिल्कुल बिल्कुल सेम एंट्री, तीसरे साल में बिल्कुल सेम एंट्री। मैं पूरा क्वेश्चंस यही मान के कर रहा हूं, ठीक है। तीसरे साल की एंट्री इधर कर देते हैं, इस साइड कर रहे हैं तीसरे साल की एंट्री। तो मैं क्या लिख दूं तीसरे साल की सेम है? हाँ सर, हाँ लिख दो सर। तीसरे साल की एंट्री भी बिल्कुल थर्ड होगी। लेकिन सर, लेकिन अब इसने क्या करा, इसने क्या करा, ये सारा का सारा शेयर्स खरीदने के लिए तैयार हो गया। किस डेट पे सर? ये हो गया, मान लेते हैं एक चार दो हजार छब्बीस में। बोलता है सर सर मैं सारे के सारे शेयर्स ले लूंगा, मेरा फायदा ही फायदा है। तो कितने शेयर इसको ऑप्शन किए थे सर? दस हजार। तो मैंने बोला जा तू सारे शेयर लेगा तो घर से पैसे लेके आ फटाफट से। तो घर से पैसे लेके आएगा, मैं करूंगा bank account debit, bank account debit. कितने पैसे लाएगा घर से सर? आ, घर से पैसे लाएगा किसके रुपए से? वो बीस रुपए के हिसाब से लाएगा। बीस रुपए के हिसाब से घर से पैसे लाएगा कितने? दस हजार शेयर पे। तो ये लेके आएगा थोड़ा और बैंक अकाउंट तो दस हजार इंटू में बीस, यानी सर पूरे दो लाख रुपए लेके आएगा। ओके, फिर मैंने बोला सर अब जो मैंने हर बार लाइबिलिटी कराया आज मैं तेरे को शेयर दे दूंगा और मेरी लाइबिलिटी खत्म हो जाएगा। तो मैं बोलूंगा इस आउटस्टैंडिंग कितने हैं सर, अठारह लाख रुपए मैंने अपने ऊपर लाइबिलिटी क्रिएट कर रखा है, मेरे सर पे बोझ है अठारह लाख रुपए का, इसको हल्का करना चाहता हूं तुझे शेयर देके। ठीक है sir. To equity share capital, sir कितने फेस वैल्यू से आएगा हमेशा याद रखिएगा, दस हजार इंटू में दस हजार इंटू में दस, दस रुपए का एक शेयर मान के चल रहे हैं तो दस हजार इंटू में दस यानी एक लाख। ओके सर, और सर बाकी का सारा का सारा सिक्योरिटी प्रीमियम सर, ये दो सौ रुपए में से एक सौ नब्बे का सिक्योरिटी प्रीमियम दस हजार इंटू वन नाइनटी, यानी इसका मतलब सर उन्नीस लाख रुपए। सर ये एंट्री तब करेंगे जब वो शेयर्स को खरीद लेगा, जब वो शेयर्स को बोलेगा हम खरीद लेंगे एक्साइज टाइम पे, जब एक्साइज जो वो बोलता है कि भाई हम इसको खरीदने के लिए एग्री हैं, तो ये एंट्री करना है। अगर हमारे तीन साल के बाद हो रहा है तो सबसे पहले ये एंट्री करना पड़ेगा, तीन एंट्री हमें करेंगे। उसके बाद ये पांच साल के बाद होगा तो ये पांच बार एंट्री करना पड़ेगा। उसके बाद हमें क्या करना पड़ेगा सर, ये करना पड़ेगा। Okay sir, very very good, समझ में आ गया, आ गया समझ में, फटाफट से बता दीजिए आप। आ गया सर। इसके बाद सर एंट्री हमारा खत्म, और कुछ भी हमें ऐसा काम नहीं करना है इसके अंदर। डन डना डन। बताइए फटाफट, आपको क्लियर है तो जल्दी जल्दी आप फटाफट से इसको नोट करिए। दूसरा एग्जाम्पल आपके सामने मैं तैयार करने वाला हूं, इसी क्वेश्चंस को मान के मैं दूसरा एग्जाम्पल भी लूंगा, तीसरा भी लूंगा, इसी क्वेश्चन को घुमाते रहेंगे, घुमाते रहेंगे, घुमाते रहेंगे और पूरे सारे चैप्टर के आसपास घुमा देंगे इस क्वेश्चन को। फटाफट से एक बार नोट कर लीजिए, मैं इसे इरेज कर दूंगा और इसके बाद मैं इसके अंदर एक और अपने साथ एम्प्लॉय को या फिर मैं और थोड़े अलग से एग्जाम्पल ले लूंगा। फटाफट करिए, फटाफट।